नमस्कार साथियों, तो आज है ट्वेंटी थर्ड जून 2024, कल 24 जून मंडे से एक नया ट्रेडिंग वीक शुरू होने जा रहा है। तो बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर्स, कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के बारे में। जैसे ही कल बाजार ओपन होगा शार्प नौ बज के पंद्रह मिनट पे आपका कड़ी नजर होना चाहिए ये सारे इंपॉर्टेंट सेक्टर्स के ऊपर भी, ये सारे इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर भी, जिसके अंदर कल गिरावट होने का बहुत ज़्यादा चांस है। और एक बात दोस्तों आप लोगों के साथ मैं बताना चाहता हूं कि देखिए इस वीडियो की थंबनेल पे जैसे कि मैं मेंशन किया कि कल ज़बरदस्त गिर सकता है, वो मार्केट के लिए बिल्कुल ही नहीं है। यहाँ पे जो सारे इंडिविजुअल कंपनी के शेयर्स के बारे में हम चर्चा करेंगे सिर्फ और सिर्फ उसके लिए। आइए अब एक एक करके कंपनी यानी शेयर्स का नाम और उसके पीछे वजह क्या है आपके सामने प्रेजेंट करता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहला शेयर जिसके ऊपर आपका नज़र होना चाहिए कल यानी 24 तारीख को, नज़ारा टेक्नोलॉजी लिमिटेड, जो कि लास्ट कुछ दिनों पे शेयर में बहुत अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। खास करके इलेक्शन रिजल्ट जिस दिन आउट हुआ था उसके बाद से आप देख सकते हो शेयर जो है करीब करीब 29 टू 30 परसेंट की मूवमेंट दिया था। और इसके पीछे एक बहुत बड़ा रीजन था एक्सपेक्टेशन, हाईली एक्सपेक्टेशन। किस चीज़ की? जीएसटी काउंसिल मीटिंग में हो सकता है कि आज की डेट में ना ऑनलाइन गेमिंग सेक्टर में 28% की जीएसटी चार्ज करता है सरकार, उसको कम करके 15% हो सकता है, ऐसा एक एक्सपेक्टेशन था। अनफॉर्चुनेट दोस्तों ऐसा कुछ भी हमें देखने को नहीं मिला लास्ट डे यानी सैटरडे जीएसटी काउंसिल मीटिंग के आउटकम के रूप में। जैसे कि आप देख सकते हो न्यूज़ के headline, GST council meeting conclude with no relief for online gaming industry. और जिसके चलते ना केवल यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ नज़ारा बल्कि इस पर्टिकुलर क्षेत्रों पे मतलब सेक्टर्स पे जितने भी कंपनीज है, चाहे डेल्टा कॉर्प की बात करें, मैं आपको थोड़ा दिखाता हूँ कि यहाँ पे क्या एक्सपेक्टेशन था। मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे दिखाने की कोशिश करता हूँ, अगर मिल गया तो बहुत बढ़िया, अदरवाइज ये देखिए, हाँ मिल गया मिल गया मिल गया। ये देखिए 4 दिन पहले का न्यूज़ है, Delta Corp share surge 15% on GST cut hope. Clear हो चुका है ना, जो आपको मैं बोल रहा था कि यहाँ पे बेसिकली एक एक्सपेक्टेशन था कि 28% आज की डेट में चार्ज लगता है, उसको कट करने के बाद 15% हो जाएगा। बट एक्सपेक्टेशन दोस्तों उम्मीद उम्मीद ही रह गया है कि नहीं। तो मे बी अगर सब कुछ सही रहा कल दोस्तों ये सारे शेयर में गिरावट हो सकता है। उसके बाद आप एक और शेयर देख लीजिए जिसका नाम है ऑन मोबाइल ग्लोबल लिमिटेड। ये शेयर भी लास्ट कुछ टाइम से काफ़ी हद तक चला था, खास करके ये देखिए इलेक्शन रिजल्ट आउट होने के बाद बॉटम से लेकर टॉप तक कैलकुलेट करें 20% की मूवमेंट दे चुका। एक और शेयर मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, टेक महिंद्रा। अब टेक महिंद्रा में क्या है कि देखिए टेक महिंद्रा आईटी कंपनी है, बट टेक महिंद्रा का एक बहुत बड़ा रेवेन्यू सोर्स आता है ऑनलाइन गेमिंग सेक्टर से। ये शायद आप में से बहुत ही कम लोगों को मालूम होगा। ये आईटी कंपनी है पर एक बहुत बड़ा रेवेन्यू सोर्स है ऑनलाइन गेमिंग सेक्टर, ठीक है। तो जिसके कारण मैं कहूँगा टेक महिंद्रा की शेयर को भी नजर रखिए, यहाँ पे भी थोड़ा सा कमजोरी हो सकता है। बाकी देखिए अगर सब कुछ सही रहा, नज़ारा टेक्नोलॉजी या डेल्टा क्रॉप, इसमें तो कल मे बी लोअर सर्किट तक भी लग सकता है, पॉसिबिलिटी है, बट मिनिमम गिरावट होगा, इतना चांस 80% है, ठीक है।
ओके, तो रीज़न समझ आ गया। बेसिकली यहाँ पे जो जीएसटी काउंसिल मीटिंग में यहाँ पे आउटकम निकला इस बार ऑनलाइन गेमिंग सेक्टर में कोई भी बहुत बड़ा चेंजेस नहीं हुआ, ठीक है, जिसके चलते जो एक्सपेक्टेशन था वो ऐसे ही रह गया। ओके, नेक्स्ट दोस्तों हम बात करेंगे एक और बेहतरीन कंपनी लार्सन एंड टुब्रो। अब देखिए यहाँ पे ना चांस सिक्सटी फोर्टी परसेंट है। सिक्सटी फोर्टी परसेंट मैं क्यों बोल रहा हूँ, पहले आप न्यूज़ समझ जाइए, उसके बाद यहाँ पे आप देखिए न्यूज़ कुछ ऐसा है कि देखिए government to consider legal action against Larsen and Toubro से प्रियंक खड़गे। ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए लार्सन टुब्रो डोमेस्टिकली बहुत सारे जगह पे काम करता है, अलग-अलग स्टेट्स के अंदर, अलग-अलग शहर के अंदर, गांव के अंदर। तो रिसेंट टाइम में हमने देखा ना लार्सन टुब्रो को एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रैक्ट मिला था एक्चुअली जो twenty four seven drinking water supply करने का एक पर्टिकुलर जगह के अंदर। वहाँ पे एक तो सप्लाई कुछ ठीक ठाक नहीं हो रहा है, उसके साथ लास्ट कुछ सालों पे हमने देखा कि दो बच्चे का भी यहाँ पे डेथ हुआ है इसके कारण, ठीक है, मतलब पर्टिकुलर इसी रीज़न के कारण। तो यहाँ पे हो सकता है कि जैसे कि आप देख सकते हो कि लीगल एक्शन लिया जा सकता है लार्सन एंड टुब्रो के अगेंस्ट में, और ये एकदम लेटेस्ट अपडेट है आज का, ठीक है। तो जिसके चलते इसको भी नज़र रखिए, चांस बहुत कम है गिरावट होने का, क्योंकि देखिए आगे यूनियन बजट है और इस बार यूनियन बजट पे खास करके आपकी इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर बहुत ज़्यादा फोकस में रहने वाला सेक्टर है, तो चांस काफ़ी कम है। पर अगर हो गया उसके पीछे देखिए रीज़न यही रहेगा, क्लियर हो चुका है। तो जिस बेस मैं बोलूँगा यहाँ पे एकदम से बहुत ज़्यादा चांस नहीं है, बट सिक्सटी फोर्टी परसेंट चांस है। ओके नेक्स्ट दोस्तों हम बात करेंगे J M financial limited. Already हमने देखा लास्ट डे शेयर चार परसेंट क्रैश किया था, उसके पीछे बेसिकली रीज़न था सेबी ने, यानी जो रेगुलेटरी है सेबी ने बैन कर दिया इस कंपनी को डेट पब्लिक इशू से, और जिसके चलते हो सकता है आगे ही आपको थोड़ा और कमजोरी दिखाई दे सकता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए वेदांता लिमिटेड। अब वेदांता में क्या हो गया, क्योंकि वेदांता के शेयर तो ऐसा कुछ आ, नहीं हुआ। देखिए शेयर में बहुत अच्छा यहाँ पे रिटर्न, यहाँ पे रिटर्न देखने को मिला लास्ट कुछ दिनों पे। एक्चुअली कंपनी के प्रोमोटर अपना स्टेक सेल करेगा और ये न्यूज़ एक्चुअली शुक्रवार बाजार क्लोज हो जाने के बाद आउट हुआ। मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ, पहले आप देख लीजिए। देखिए Anil Agarwal likely to sell 2.5 percent stake in Vedanta. अब बात ऐसा है कि देखिए ढाई परसेंट बहुत बड़ी नहीं है, बड़ी यह है कि कंपनी की वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा है। इसका मार्केट वैल्यूएशन आज की रेट पे एक लाख पचहत्तर हज़ार करोड़ के ऊपर है, तो उसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए ढाई परसेंट स्टेक मतलब बहुत ज़्यादा है। और ये दोस्तों लास्ट डे का न्यूज़ है जिसका इंपैक्ट आपको कल से दिखाई दे सकता है, मतलब नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक पे ये सेलिंग आपको दिखाई दे सकता है। अब देखिए कंपनी को डेट भी बहुत ज़्यादा है, ये बात भी सही है कि कंपनी को कर्जा बहुत ज़्यादा है तो उसको चुकाना तो पड़ेगा। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे कंपनी के जो प्रॉफिट है उसके ऊपर बेस करके आप उसको चुका नहीं सकते, बिकॉज कंपनी की जो प्रॉफिट है उसको बिजनेस एक्सपेंशन के पर्पज़ भी यूज़ यहाँ पे करना पड़ रहा है। तो जिसके चलते हो सकता है कि अनिल अग्रवाल जी अपना स्टेक सेल करेगा, उसके थ्रू जो डेट रिड्यूस करेगा, जो भी हो यहाँ पे एक्शन लेगा आगे। तो फिलहाल की बात यह है कि देखिए यहाँ पे ब्लॉक डील के जरिए ये सारे चीज़ आपको दिखाई दे सकता है। नेक्स्ट देखिए इंपॉर्टेंट शेयर्स हैं विप्रो लिमिटेड, जिसके अंदर कल थोड़ा सा कमज़ोर हो सकता है। लास्ट डे भी हमने देखा आईटी सेक्टर में तो काफ़ी अच्छा तेज़ी था और विप्रो का शेयर इतना बढ़िया ओपन होने के बावजूद भी क्लोजिंग दिया थोड़ा सा नीचे आके, थोड़ा नहीं काफ़ी नीचे आके, मतलब अगर आप देखेंगे जहाँ पे ओपन हुआ था और क्लोजिंग दिया लगभग 1.73% की गैप है।
उसके साथ साथ लास्ट डे दोस्तों ये भी न्यूज़ आया था कि सेंसेक्स इंडेक्स से एक तो विप्रो को हटा दिया गया, उसके जगह अदानी पोर्ट को इंक्लूड कर दिया गया। जैसे कि निफ्टी फिफ्टी में पचास शेयर है, वैसे ही सेंसेक्स में देखिए तीस शेयर है टोटल ग्रुप ऑफ कंपनी के शेयर, ठीक है। तो विप्रो को हटा देने के कारण यहाँ पे जो पैसे का आउटफ्लो वो इंक्रीज होगा, मतलब पैसा जो है बाहर जाएगा, आउटफ्लो खास करके, ठीक है। तो जिसके चलते मैं बोलूँगा इसके ऊपर भी नज़र रखिए, मतलब विप्रो की शेयर के ऊपर। उसके बाद देखिए कुछ ऐसे कंपनी की शेयर है ना, लास्ट ऑलमोस्ट एक महीने पकड़ लीजिए, एक महीने से लेके तीन हफ्तों के भीतर काफ़ी ज़्यादा चल चुका है। तो हो सकता है कि छोटा मोटा प्रॉफिट बुकिंग आपको आगे दिखाई दे सकता है। अब देखिए यहाँ पे अगर गिरावट हुआ ना, वो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी रहेगा, जैसे कि संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल लिमिटेड, ये शेयर आप देखिए लास्ट कुछ दिनों पे लगातार इंक्रीज हुआ। मैं आपको इसके पहले बहुत बार सजेशन भी दिया था कि देखिए इस टाइप की शेयर को इग्नोर मत कीजिए। जैसे कि देखिए लास्ट पाँच दिन पे ग्यारह परसेंट तक चल चुका है, एक महीने की बात करें छत्तीस परसेंट चल चुका है। तो आप समझ सकते हो ना लास्ट कुछ दिनों पे बहुत अच्छे यहाँ पे रिटर्न देने के कारण शेयर का जो आर एस आई इंडेक्स है वो आज की डेट पे ओवरबॉट जोन को क्रॉस करके हाईली ओवरबॉट जोन पे पहुंच चुका है। तो हो सकता है कि दोस्तों कल या तो परसों अगर ठीक ठाक रहा शेयर में थोड़ा सा करेक्ट हो सकता है, ठीक है। ओके, अब बात करेंगे दोस्तों नेक्स्ट कंपनी की शेयर के बारे में, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। और आप सभी को दोस्तों रिक्वेस्ट करूंगा आज रात की जो साढ़े दस की वीडियो आएगा इसी चैनल के ऊपर लगभग वही पौने ग्यारह से लेकर दस पचास के आसपास आपको वीडियो मिल जाएगा, जिसमें आप मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट यानी कल बाजार किस तरह मूव कर सकता है, पूरे दिन के लेटेस्ट अपडेट कवर करेंगे, उसको मिस मत करना। तो दोस्तों एक और छोटा सा बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, जैसे कि इस वीडियो में हम लोग कवर कर रहे हैं कि जो सारी कंपनी की शेयर में कल गिरावट हो सकता है, ठीक सेम दोस्तों कल कौन-कौन सी कंपनी की शेयर में तेजी हो सकता है, इसके ऊपर मैं लास्ट वीडियो में कवर कर चुका हूं। अगर आपने नहीं देखा इस वीडियो को कंप्लीट कीजिए, प्लीज़ एक बार चैनल पे विजिट कीजिए, चेकआउट जरूर कीजिए, ठीक है। दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। Okay, back to the point, next important share है उनो मिंडा। ये शेयर भी हमने देखा मदरसन सुमी की तरह लास्ट कुछ, अ, एक महीने के आसपास बहुत बढ़िया रिटर्न दिया, करीब करीब अगर हम बॉटम से लेकर टॉप तक कैलकुलेट करें थर्टी परसेंट का रिटर्न दिया। और ये शेयर भी कहीं ना कहीं ओवर बॉट जोन पे लगातार ट्रेड कर रहा है, तो पॉसिबिलिटी है यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन होने का, अगर हुआ तो वो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी बन जाएगा। क्लियर हो चुका है। ओके, तो देखिए जितने भी इंडिविजुअल कंपनी की शेयर है वो तो हमने चर्चा कर लिया। अब बात करेंगे कुछ ग्रुप ऑफ कंपनी की शेयर के बारे में। तो चलिए मैं आपको सीधा पीडीएफ के ऊपर लेके चलता हूँ। ओपन कर लिया निफ्टी फिफ्टी की टॉप टेन वेटेज की रिपोर्ट के ऊपर। तो जैसे कि आपको मालूम है निफ्टी फिफ्टी में टोटल है तो पचास शेयर, बट निफ्टी फिफ्टी को असल में चलाता है उसमें मौजूद टॉप टेन वेटेज वाले कंपनी का शेयर, जिसमें सबसे ज़्यादा वेटेज किसके पास है, H D F C bank के पास 11.60% की वेटेज है। उसके बाद दूसरे पोजीशन पे रिलायंस इंडस्ट्री, तीसरे पोजीशन पे आईसीआईसीआई बैंक। तो ये जो टॉप थ्री है ये तो देखिए डेफिनेटली कल अपने रडार पे जरूर रखिए। उसके बाद की बात करें जैसे कि Infosys limited, Larsen and Toubro very important, ITC limited, Tata consultancy यानी टीसीएस हो गया, भारती एयरटेल हो गया, एक्सिस बैंक हो गया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का, ये जो टॉप टेन है इसको ऊपर नजर रखिए। मतलब अगर आप साइड में जो वेटेज है ना उसको आप नॉर्मली कैलकुलेट करेंगे, ये जो दस कंपनी की शेयर है इसमें आपको करीब करीब एवरेज वाइज सिक्सटी परसेंट का वेटेज दिख जाएगा। मतलब एक तरफ दस में सिक्सटी परसेंट का वेटेज है, दूसरी तरफ चालीस में जो एंटायर शेयर है चालीस में चालीस परसेंट की वेटेज है। तो आप समझ सकते हो ये जो टॉप टेन है इसका वैल्यू मार्केट में बहुत ज़्यादा क्यों है, ठीक है। ओके, ठीक जैसे हमने देखा कि इंडिविजुअल शेयर वाइज जो वेटेज है, अभी हम बात करेंगे सेक्टर वाइज। जैसे कि सबसे ज़्यादा वेटेज वाला सेक्टर कौन है, फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर, जिसके अंदर आपका banking, non banking completely include है। टोटल कितना वेटेज है, thirty four point one one percent की। तो आप समझ सकते हो ना किस बेस में आप लोगों को बार बार बोलता हूँ कि देखिए एनबीएफसी सेक्टर, बैंकिंग सेक्टर को इग्नोर मत कीजिए, because weightage बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं मार्केट जैसे जैसे मूव करेगा यहाँ पे भी आपको मूवमेंट देखने को मिलेगा। उसके बाद oil gas and consumer fuel, यहाँ पे भी वेटेज बहुत ज़्यादा है ट्वेल्व पॉइंट फाइव टू परसेंट की। और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी आईटी सेक्टर, यहाँ पे भी काफ़ी अच्छा वेटेज है ट्वेल्व पॉइंट जीरो सिक्स परसेंट की। तो लगभग ये जो तीन सेक्टर्स हैं जिसका वेटेज बहुत ज़्यादा। उसके बाद एक ऑटो हो गया, ऑटो कंपोनेंट हो गया, एफ एम सी हो गया, इसको भी नज़र रखिए। फिलहाल के लिए मैं बोलूँगा ये सारे शेयर पे नज़र रखिए। बाकी देखिए मार्केट से रिलेटेड जो अपडेट्स है आज रात की साढ़े दस वाली वीडियो में कवर करेंगे। फिर भी आपका कोई डाउट्स है इससे रिलेटेड कमेंट करके बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। टेक केयर, बाय, जय हिंद।